स्रिष्टी की शुरूआत से ही मनुश्य सांपों से डरता रहा है और उनके प्रती एक फ्रिना भाव रखता है या है हमने लोगों को कई प्रकार के जानवरों को पालते देखा है लेकिन सांप एक ऐसा प्रानी है जिसे पालना तो दूर लोग अगर दूर से भी सांप को देख ले तो वे या तो अपना रास्ता बदल लेते हैं या तो उस सांप को ही मार देते हैं सिर्फ सपेरे ही एक मातर ऐसे लोग हैं जो इन विशेले सापों को अपना जीवन यापन करने के लिए पालते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी लड़की के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे एक साप से प्यार हो जाता है और प्यार भी कोई ऐसा वैसा नहीं बलकि वो लड़की उस साप के प्यार में पागल हो जाती है। उरिसा की रहने वाली बिंबाला दास को अपने घर के पास में ही बिल में रहने वाले एक साप से प्यार हो गया और वो उस साप के प्यार में ऐसी दीवानी हुई कि उसने उस साप के साथ ही साथ फेरे ले लिए। हाला कि आम आदमी के लिए इस बात पार यकीन कर पाना थोड़ा मुश्किल है लेकिन बिंबाला ने ये कारनामा कर दिखाया, यहां तक की पूरा गाउं इस शादी में शाम लव हुए. हैरानी की बात तो ये है कि किसी भी गाउं वाले ने इस शादी की विरोध नहीं किया बलकि खुशी-खुशी इस शादी में शामिल हुए. यह पूरा मामला औरीसा के खुर्द जिले से कुछ दूरी पर स्थित अताला नामक गाउं में हुआ. जहां बिम्बाला नामक रड़की ने हिंगु लीती के अनुसार पूरे विधी विधान के साथ अपने घर के पास के एक बिल में रहने वाले साप के साथ शादी कर ली, हाला कि जिस साप से बिम्बाला की शादी हुई वो तो इस शादी में शामिल न हो सका लेकिन उसकी बिम्बाला का मानना है कि साप भी उससे उतना ही प्यार करता है और इसलिए आज तक उसने उसे नहीं डसा, कुछ भी हो बिम्बाला के साथ साथ उसका पूरा गाउं इस शादी से बहुत खुश है, गाउंवाल का मानना है कि इस शादी के बाद से पूरे गाउं की किसमत ब